हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल फ्रेंड्स केवल 20 दुनों में जी हाँ फ्रेंड्स केवल 20 दुनों में आप अपना मंचा है बजन घटा सकते हैं आज मैं आपको एक ऐसी ही रेमेटी के बारें बताऊंगी जिसको रोजाना यूज करने से आपके सरीर का बजन बहुत ही तेजी से घटने लगेगा ये नुस्त का इतना जादा असरदार है कि आपके सरीर से एक्स्ट्रा फ्रेट को मोम की तरह पिगला देगा जी हाँ फ्रेंड्स आप इसे घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं ये सारी चीज़ें आपके किचिन में ही एविलेवल हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि इसको आप इस्टो करके रख सकते हैं अगर आप इस रेमेडी के पूरा फाइदा उठाना चाते हैं तो आपको इस रेमेडी के साथ सा जंक फूड के सेवन से बचना है तली हुई चीज़ों का सेवर नहीं करना है ज्यादा मीठा नहीं खाना है अगर आप ऐसा करेंगे तो मातर 20 दिनों में आप गारंटी से अपने सरीर में फर्क देख सकते हैं आपके सरीर से चर्वी और फैट गाय होने लगेगा आप इस मुष्के को अपने हातों से ही तयार करेंगे ताकि आपको यकीन रहेगा कि जिन चीज़ों का आप इसमें यूज करने जा रहे हैं वो बुलकुल नेचरल है जिनका कोई भी साइट एफेक्ट नहीं है तो चली फ्रेंट्स इसको बनाना शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपसे में रिक्वेस्ट है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दीगर वेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएं तो चली फ्रेंट्स इसको बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है जीरा जीरा आपका बजन कम करने के साथ साथ आपको अनेक बीमारियों से भी बचाता है जीरे के अंदर बहुत सारी ऐसी प्रापरटीज होती हैं जो कि आपके सरीर में खून की कमी को पूरा करती हैं और साथ ही आपके फैट को वर्म करने में बहुती जादा हेल्प करती हैं अब इसके बाद में अगली चीज आपको लेनी है अजमाइन अजमान आपकी पाचन सक्ती को बढ़ाने में बहुती ज़ादा हेल्प करती है आपके पेट से गैस और बधजमी को दूर करने के साथ साथ जो आपके extra fat जमा हो जाता है उसको भी दूर करने में बहुती ज़ादा हेल्प करती है इसके बाद में आपको तीसरी चीज जो आपको लेनी है वो लेनी है सौप तो सौप का यूज आपने देखा ही होगा सौप जो है आपके हाजमे को बढ़ाता है और क्या ही लोगों से आपके सरीर को बचाता है अब इसके बाद में एक और चीज जो लेनी है वो है काला नमक, यहाँ पर आप सेना नमक भी ले सकते हैं, काला नमक बहुती जाद उपयोगी होता है, यह गैस की समस्या को पेट फूनले की समस्या को दूर करके आपके पाचन सक्ती को बढ़ाने में बहुती जादा हेल्प कर अब करना क्या है आपको अब इन सभी चीजों को आपको धीमी आज पर इनने भून लेना है, फ्रेंड्स क्वांटिटी आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर आपको चार चमच जीरा लेना है, इसके बाद में आपको बरावर मात्रा में यानि कि आपको चार अजमाइब लेना है अब इन दोनों को आपको अलकी आज पर गरम कर लेना है यानि कि इनको थोड़ा सा बहून लेना है जब यह भुण जाए तो इसमें आपको दो चमस सॉंप एड़ कर लेना है अब इन सब को भूल लेना है आपको द्यान रहे फ्रेंड्स यहाँ पर इनको जलाना नहीं है हमें केवल इनकी नमी को निकालना है ताकि इन सबी चीजों का अच्छे से चूरण बन जाए तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने इन सबी चीजों का अच्छे से भूल लिया है अब इन सभी चीजों को आपको मिक्सी की हल्प से इनका बारिक चूरण बना लेना है आप देख सकते हैं वीडियो में आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इनका बारिक चूरण बना लिया है अब इस चूरण को आप किसी बावल में निकाल लेंगे तो अब इसमें जो आपको लास्ट चीज जो मिलानी है वो है ब्लैक साल्ट यानि की काला नमक तो फ्रेंड्स काला नमक जो है आप अपनी स्वाद के अनुसार इसमें मिला सकते हैं मैं यहाँ पर 1 चंबच इसमें कालो नमक मिलाओंगी , आप देख सकते हैं वीडियो में आप चाहे तो इसमें सेहना नमक भी मिला सकते हैं इसको बच्छे से मिक्स कर लेना है आप देख सकते हैं हमारी दवा बनकर रेडी हो चुकी है आपको इसे किसी कंटेनर में इस्टूर करके रख लेना है आपको जब भी इसे यूज करना है आप इसे यूज कर सकते हैं अब मैं आपको बताती हैं आपको इसका यूज किस तरीके से आपको करना है रोजाना रात को सोने से पहले आप इसको एक चम्मच एक गिलास गुनगुने पानी के साथ आप इसे ले सकते हैं खाना खाने के एक घंटे के बाद में आप इसे खा सकते हैं ताकि यह जादा effective और असरदा सावित हो इस remedy को यूज करने के साथ साथ आप exercise भी करिए और अपने खाने पेने का भी ध्यान रखिए आपको जादा तलीबुनी चीज़ों का भी सेवन नहीं करना है और oily चीज़ों और जंग food के सेवन से भी बचें तो friends अगर आप ऐसा कर लेंगे तो केवल 20 दुनों में जी हाँ friends केवल 20 दुनों में गारंटी से आप अपने बजन को कम कर सकते हैं इस चूरंड से आपकी पेट की जितने भी समस्या होती हैं वो सारी खतम होने लगती है और आपका पेट की जो पाचन सकती है वो भी बढ़ने लगती है जो आपके सरीर में एक्ट्रो चर्वी है वो धीरे-दीरे कम होने लगेगी क्योंकि friends ये नुसका जो है आपकी पाचन दुनों में विली में friends आप इसको यूज करिए और मेरे साथ इसका feedback जरूशे करें इस remedy के regarding अगर आपका कोई question है ताब मुझसे comment करके पूछ सकते हैं मैं उसका reply जरू करूँगी I hope आपको ये वीडियो जरू पसंद आया होगा तो प्लीज जल्दी से इसको like करिए share करिए और अपने friends family और relative के साथ जरूशे करें ताकि वो लोग भी इस remedy का जाद से जादा फायदा उठा सकें और साथ ही हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें क्योंकि friends मैं आपके लिए ऐसे ही और भी remedies लाती रहूँगी जो कि आपको बहुती जादा benefit देने वाले होगी अब मैं remedy के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर एव नाइस डे